हेलो दोस्तों, मैं हूं शोभित और आज के वीडियो में यार जो हम बात करने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस चक्कर में आखिरी में काफ़ी लोग अपनी प्रिपरेशन ख़राब करते हैं। ठीक है, तो बात यह है कि पिछले दो तीन सालों से मैं देख रहा हूँ, लास्ट ईयर भी ऐसा हुआ था, लास्ट ईयर मैं इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाया था और ना ही मैं अपने पुराने चैनल पर वीडियो बना पाया था, लेकिन उससे पहले मैंने ये वीडियो बनाया था और बना करके डाला भी था। इस बार मैं फिर से बना करके डाल रहा हूँ। होता क्या है कि कुछ फ्रॉड इंस्टीट्यूट बोल लो, फेक इंस्टीट्यूट बोल लो, कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो बच्चों को झूठ बोल करके उनसे पैसे लेते हैं कि हम आपका इस कंपनी में प्लेसमेंट करा देंगे, उस कंपनी में प्लेसमेंट करा देंगे, और इन्हीं इंस्टीट्यूट के अलग-अलग जगह पर टाई अप होते हैं कि भाई ये tie up in the sense कि स्टडी मटेरियल इसका उठा लिया, दूसरी चीज़ें उसकी उठा ली और दे दिया बच्चों को, ये सब चलता रहता है। तो कोई एक ऐसा, एक ऐसी ही संस्था है, आप ऐसे समझ लो, जो क्या करती है कि जैसे ही imucet का एग्ज़ाम आने वाला होगा उसके कुछ दिन पहले ये बोलेंगे कि हमने imucet का पेपर आउट करा लिया है और हमारे पास इतने इतने क्वेश्चन हैं, जो भी क्वेश्चन पेपर हम देंगे आपको उसमें से ही सारे क्वेश्चन आएंगे, हम आपको चार सौ या पाँच सौ क्वेश्चन देंगे, आप इसको सॉल्व करके जाओ, इतने में से ही आपके दो सौ क्वेश्चन आ जाएंगे। ठीक है, और ये पेपर वो दो हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में बेच रहे होते हैं। तो ये हर साल का काम है। अब देखो इसमें होता क्या है, ये अपना नाम बदल देते हैं सबसे पहले। जिस इंस्टीट्यूट, जो इंस्टीट्यूट ये काम करता है वो अपने नाम से नहीं करता बल्कि दूसरे नाम से करता है। कुछ ऐसा कर देंगे कि Merchant navy में जाने का रास्ता, इस तरीके का नाम डाल देंगे, आप अपने हिसाब से समझ लेना यार, क्योंकि आप लोगों ने इस बार भी एक्चुअली क्या हुआ ना कि टेलीग्राम ग्रुप पे लोगों ने दिखाने शुरू कर दिए कि सर देखो ये मैसेज आ रहे हैं, बट ये बोल रहे हैं कि ये पेपर मिल रहा है यहाँ पे दो हज़ार रुपये का पेपर मिल रहा है, तीन हज़ार रुपये का पेपर मिल रहा है, और ये बोल रहे हैं कि सारे कंसेप्ट इसी में से आएंगे, सारे क्वेश्चन इसी में से आएंगे। देखो इन लोगों को आप कभी पकड़ नहीं सकते। क्यों नहीं पकड़ सकते? क्योंकि सारा काम ऑनलाइन करते हैं। ठीक है, ये आपको बोलेंगे कि हमारे पास पाँच सौ क्वेश्चन है, लेना हो तो लो, नहीं लेना हो तो मत लो, दो हज़ार रुपये का ही तो है, और इसमें सारे के सारे क्वेश्चन है, सारे कंसेप्ट इसमें से ही आएंगे, जो कि गलत बात नहीं है। <laughs> सारे कंसेप्ट अगर आप कवर कर दोगे तो पाँच सौ से ज़्यादा कंसेप्ट है ही नहीं, लेकिन क्वेश्चन सेम नहीं होता इनका, कभी भी क्वेश्चन सेम नहीं होता। एक्चुअली क्या हुआ था कि लास्ट टू लास्ट ईयर इन्होंने गलती से वो मुझे ही भेज दिया था, तो मैंने इनको कॉल करके पूछ लिया और फिर मैंने इनको थोड़ी धमकी दी। मैंने कहा मैं पुलिस में कंप्लेंट कर दूंगा, साइबर सिक्योरिटी में कंप्लेंट कर दूंगा कि तुम लोग ऐसा कर रहे हो, तुमने imucet का पेपर आउट कराया, मैं आईएमयू में कंप्लेंट कर दूंगा जी। तो ये लोग डर गए, नहीं सर ऐसा नहीं है वैसा नहीं है, और उसके बाद ये बैक ऑफ कर लिया इन्होंने। मैंने क्लियरली बोल दिया कि मेरे व्हाट्सअप ग्रुप में से निकल जाओ। लेकिन अभी ये फिर से दोबारा ये काम कर रहे हैं। लास्ट ईयर भी किया था। लास्ट ईयर क्या हुआ, मेरे क्लास के बच्चों ने ये मुझे कब बताया, मैं भूल गया था एक्चुअली, ये कब बताया जब आईएमयू का एग्जाम हो गया कि अरे सर पता है हमने तो ऐसे ऐसे करके एक पेपर ले लिया था, और जिन बच्चों ने लिया था उनकी रैंक आठ दस हज़ार के आसपास आई। क्यों? क्योंकि उन्होंने आखिरी मोमेंट में पढ़ना बंद कर दिया था। उनको लगा कि दो हज़ार रुपये में हमें पाँच सौ क्वेश्चन मिल गए, इन्हीं पाँच सौ में से दो सौ आ जाएंगे। वो इतने, एक तो ये लालच जो है ना, और शॉर्टकट पकड़ने का तरीका कि किसी तरीके से पेपर मिल जाए, किसी तरीके से हमें ये पता चल जाए कि क्वेश्चन क्या आ रहा है, लगभग लगभग एटी नाइन्टी परसेंट बच्चों में ये चीज़ घुसी हुई है।
तो ये जो 80-90 परसेंट क्राउड होता है, इनको लगता है कि अरे दो ही हज़ार तो देने हैं, चार ही हज़ार तो देने हैं, चार हज़ार में पेपर मिल जाएगा, चलो ठीक है दे देते हैं। अगर मान लो 200 क्वेश्चन नहीं आएंगे, 100 भी आएंगे तो हमारा काम चल जाएगा। लेकिन भाई उसमें से 10 भी नहीं आते हैं। ऐसा होता है कि उसमें से 10 भी नहीं आते हैं और ये हर बार होता है। ये टेलीग्राम ग्रुप में डालेंगे, व्हाट्सएप ग्रुप में डालेंगे, सब जगह पर डालेंगे। और तुम ऐसा सोच करके देखो, बारह तेरह हज़ार बच्चे पेपर लिखने वाले हैं। अगर इन लोग, और कैलकुलेशन तुम खुद ही कर लेना यार, मतलब मैं नहीं करने वाला हूँ। एक हज़ार बच्चों को अगर इन्होंने अपना ये पेपर बेच दिया आखिरी के बीस दिनों में, तो इन्होंने कितने पैसे बना लिए? एक हज़ार में देखना, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, और एक दो और जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा? बीस लाख रुपए बीस दिन के अंदर अंदर। ये पता है क्यों बनाया? ये सिर्फ इसलिए बना पाया क्योंकि आपके अंदर एक फोमो है, फियर ऑफ मिसिंग आउट, कि कहीं मेरे हाथ से पेपर ना निकल जाए, दो ही हज़ार का तो है, चलो ठीक है दो हज़ार रुपये दे देते हैं, शॉर्टकट पकड़ लेते हैं पेपर। लेकिन ये जो हज़ार लोग ये काम कर रहे होते हैं, इनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, इनको कुछ नहीं मिलने वाला। क्यों नहीं मिलने वाला? क्योंकि इनकी रैंक आएगी आठ हज़ार, दस हज़ार, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, जिससे तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि इस चक्कर में मत पड़ना। हर बार ये होता है, लास्ट मोमेंट पे ये काम किया जाता है, आखिरी के बीस तीस दिन में होता है। नाम भी मैंने आपको हिंट दे दिया है, आप अपनी तरफ से अंदाज़ा लगा लो। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अभी, मतलब कल ही मेरे पास फ़ोन आया कि सर हमने एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिया था, उत्तराखंड में वो इंस्टीट्यूट है, उन्होंने हमसे सेवेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ लिए और पिछले तीन महीने से कुछ नहीं पढ़ाया। और हमने क्यों ज्वाइन कर लिया? हमने इसलिए ज्वाइन कर लिया था क्योंकि वो हमें गारंटी दे रहे थे कि हम आपको लोनावला के दो तीन अच्छे रिनोन्ड इंस्टीट्यूट में हम आपको एडमिशन दिलाएंगे, हम गारंटी दे रहे हैं। बच्चे एक्चुअल में क्या कर रहे होते हैं, जहां पे इनको मेहनत करनी होती है, जो टीचर इनको बोलेगा कि हम तुम्हारी मेहनत करवाएंगे, पढ़ाई करवाएंगे और हम तुम्हारा रिजल्ट निकलवा देंगे, उनको वहां पैसे नहीं देने होते हैं। लेकिन कोई शॉर्टकट बता दे, कोई ऐसा बोल दे कि हम गारंटी दे देंगे, तो ये अपनी ज़मीन बेच करके भी पैसे दे आते हैं। अब वो जो बारह बच्चे वहां पे फंसे हुए हैं वो मुझे कॉल कर रहे हैं कि सर ऐसा ऐसा हो गया, बताइए हम क्या करें। मैं क्या बताऊं यार तुम्हें क्या करूं, जब तुम पैसे देने गए थे तीन महीने पहले, तुमने मुझसे पूछा था क्या? तुम लालच में गए हो वहां पे, लालच के चक्कर में आकर के तुमने अपना career खराब कर दिया और अब आगे भी खराब करते जा रहे हो। अब इसको नहीं बचाया जा सकता। सतहत्तर हजार तो तुम्हारा गया, वो सेवेंटी सेवन थाउजेंड तो कोई नहीं बचा सकता। और ऐसा इस बार नहीं हुआ, ये हर साल होता है। कभी वही इंस्टीट्यूट हरिद्वार में खुल जाता है, कभी वही ऋषिकेश में खुल जाता है, कभी वही उत्तराखंड में कहीं और चला जाता है। ऐसे अलग अलग जगह पर जाकर के वो इंस्टीट्यूट खोलता रहता है। हर बार दस से बारह बच्चे ऐसे फंसते हैं, फिर वो मुझे कॉल करते हैं और फिर मैं उनको यही समझाता हूँ कि भाई ये काम तुमने क्यों किया था। और ये बच्चे देखो इनकी हालत कितनी ख़राब हो जाती है। ये बच्चे क्या करते हैं, जब ये कंडीशन हो जाती है ना, अभी अपनी शक्ल भी नहीं दिखा सकते।
अभी अपनी शक्ल भी नहीं दिखा सकते क्योंकि ये सामने आकर के बोलेंगे क्या कि हमने सेवेंटी सेवन थाउजेंड बर्बाद कर दिया, लोग मजाक उड़ाएंगे, सोसाइटी मजाक उड़ाएगी, पब्लिक मजाक उड़ाएगी। अब ये मुझे बोलते हैं सर आप वीडियो बना दो, मैं क्यों वीडियो बना दूं? मैं बस इतनी इन्फॉर्मेशन तुम सबको बोल सकता हूँ कि भाई ऐसे फ्रॉड लोगों के चक्कर में मत पड़ा करो जो तुमसे बोल रहा हो कि यहाँ आ जाओ हम तुम्हारा ग्रेट ईस्टर्न में करवा देंगे, यहाँ आ जाओ हम तुम्हारा एंग्लो ईस्टर्न में करवा देंगे, हम इसमें करवा देंगे उसमें। भाई ये जो कंपनीज है ना, इनमें ऐसा कुछ नहीं होता है कि हम यहाँ करवा देंगे वहाँ करवा देंगे, इनमें तैयारी करके ही जाना होता है। इनका रिटर्न आपको क्लियर करना होता है, इंटरव्यू क्लियर करना होता है, तभी आपको जाना होता है, उसके अलावा ये आपको ऐसे नहीं लेते, ठीक है। तो जो लोग ऐसे लंबी लंबी छोड़ रहे होते हैं उनके चक्कर में बच्चे फंस जरूर जाते हैं, लेकिन उसके बाद ये बच नहीं पाते, ये फंसे ही रह जाते हैं। और ये बोलने वाले बहुत लोग मिलेंगे कि हाँ यार वहाँ से तो ऐसा हो गया था, हाँ यार वहाँ से तो वैसा हो गया था, लेकिन मैं सच्चाई बता रहा हूँ आपको, इन चक्करों में मत पड़ो, सही तरीके से जाओ, अपने पैसे को बचाओ। माँ बाप बड़ी मुश्किल से पैसे कमाते हैं। अभी जो दस बारह बच्चे अभी रो रहे हैं, अब इनका बोलना है कि सर वो सिगरेट पीता है, दारू पीता है, गालियाँ देता है, ये करता है, वो करता है, पैसे लेकर के रख लिए, कुछ नहीं पढ़ा रहा है। तुम तो गए थे ना, बर्बादी तो तुमने ही करवाई ना। और ये वही लोग हैं जिनके आपस में कॉन्टैक्ट है। पहले ये करते हैं, तीन महीने पहले सेवेंटी सेवन थाउजेंड का काम ये शुरू कर दिया, आखिरी टाइम पे क्या करेंगे, दो दो हज़ार के चार चार हज़ार के पेपर बेचेंगे। और इस तरीके से यहाँ पे फ्रॉड बुरी तरीके से फैला हुआ है। मैंने कई लोगों से बात भी करी कि भाई इसके अगेंस्ट आवाज़ उठाओ, सब लोगों को बोलना चाहिए, लेकिन nobody is talking about that. But फिर भी मैं बोल रहा हूँ आप सभी स्टूडेंट से कि अपने आप को बचाओ। दो हज़ार चार हज़ार रुपये चले जाएंगे वो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो तुम्हारा टाइम जाएगा ना वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि पूरा साल बर्बाद होगा। सामने वाला तो अपना बीस पच्चीस लाख रुपए बना करके सेट हो जाएगा, तुम बर्बाद हो जाओगे, ठीक है। तो अगर आप जेन्युइनली मेहनत करना चाहते हो, अच्छी तरीके से काम करना चाहते हो, तो आप हमारा कल का सेशन जो फ्री सेशन है वो ज्वाइन कर सकते हो, जो कि हम Unacademy पे कर रहे हैं। Unacademy का प्लेटफॉर्म का लिंक मैं इसमें डाल दूंगा, जहाँ पे एक फ्री सेशन है जिसमें मैं मैथ्स के PYQs करवाऊंगा। इसके अलावा आपको अगर कुछ और डाउट भी आते हैं तो आप आकर के हमसे पूछ सकते हो। कमेंट सेक्शन में जितने ज़्यादा डाउट पूछोगे उतना ज़्यादा आपका ही फायदा होने वाला है। Okay guys, all the best.